नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे निफ्टी के बारे में और बैंक निफ्टी के बारे में कि हम कल किस तरीके से प्लान कर सकते हैं। दोस्तों अगर अपन आज का मार्केट देखें तो आज का मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल था। आज का मार्केट दोस्तों सुबह सुबह काफ़ी अच्छा चला, उसके बाद अपने को जो है मार्केट साइडवेज होता हुआ देखने को मिला। अगर अपन बैंक निफ्टी में देखें तो बैंक निफ्टी दोस्तों कहीं ना कहीं 10-15 मिनट के अंदर 600 पॉइंट ऊपर जाता है। वहीं यहाँ पर देखा जाए तो 10 मिनट के अंदर यहाँ पर जो मार्केट दोस्तों कहीं ना कहीं 1000 पॉइंट डाउन आता है। मार्केट में बहुत ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट था। एंड दोस्तों कल किस तरीके से प्लान करेंगे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों मेरा नाम सुरेश पिपावंशी है, स्वागत करता हूं इस वीडियो में। दोस्तों माफ़ी चाहता हूं, कुछ मेरी तबीयत ख़राब थी दोस्तों, थोड़ा सा इन्फेक्शन था जिसकी वजह से मैं यहाँ पर वीडियो कंटिन्यू नहीं लेके आ पा रहा था और ना ही मैं यहाँ पर लाइव आ रहा था। बट दोस्तों कहीं ना कहीं कल से अपन लाइव भी आएंगे। एंड दोस्तों ये वीडियो काफ़ी अच्छा होने वाला है क्योंकि अपन इस वीडियो में दोस्तों कुछ न्यूज़ पॉइंट को कवर करने वाले हैं और कुछ अपन यहाँ पर लेवल को कवर करेंगे जिसकी वजह से दोस्तों कहीं ना कहीं आप अच्छा खासा प्रॉफिट जो है कल मार्केट में बना सकते हैं। दोस्तों आज मार्केट में बहुत ज़्यादा स्टॉप लॉस हंटिंग हुई एंड दोस्तों वही एसएल हंटिंग के साथ में हमने ट्रेड प्लान किया अपने स्टूडेंट के साथ में, जहां पर दोस्तों कहीं ना कहीं जो ट्रे बना था फिन निफ्टी में यहाँ पर एक ट्रे बना था हमने। इस पॉइंट पे जब प्राइस नीचे आ रहा था इस पॉइंट पे अपन ने यहाँ पर प्लान किया बाई साइड का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फिन निफ्टी में 208 पॉइंट का मूव अपने को देखने को मिला, जहां पर हमने दोस्तों ये पूरा जो ट्रेड था अपने free Telegram channel stop loss के साथ में। देखो दोस्तों जितने मेरे ट्रेड होते हैं, जितने मेरे लेवल होते हैं, ओनली फॉर एजुकेशन पर्पस के लिए होते हैं। मैं बस आपको यहाँ पर सिखाने की कोशिश करता हूँ स्टॉप लॉस हंटिंग के फंडे। तो कहता हूँ कि जहाँ पर हमने फिन निफ्टी का आज प्लान किया था, बीस आठ सौ का सी का प्राइस था, सत्तर रुपये का प्राइस था, तो साठ रुपये का स्टॉप लॉस था, दस रुपये का यहाँ पर अपन ने स्टॉप लॉस दिया था। हमने जो टारगेट रखे थे 108 तक रखे थे, बट दोस्तों जैसे प्राइस ऊपर फटा एसएल हंटिंग का सेटअप बनने के बाद में दो सौ अंठावन यहाँ तक दोस्तों सत्तर रुपये का प्राइस यहाँ पर 280 तक का हाई बनाया है। आप जाके चेक कर सकते हो। जहां पर अपने प्रॉपर ये दोनों ट्रेड जो थे अपने स्टूडेंट को शेयर किए थे, जिन लोगों ने कोर्स वगैरह परचेज़ किया है उनको हमने यहाँ पर एक बताया था भाई कि स्टॉप लॉस हंटिंग होगी यहाँ पर, तो वहाँ पर भी काफ़ी लोगों ने बहुत प्यारा प्रॉफिट बुक किया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि थर्टी नाइन थाउजेंड अगर आप चेक करोगे तो यहाँ पर चौदह हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये, पच्चीस सौ रुपये, तो काफ़ी लोगों ने बहुत प्यारा प्रॉफिट बुक किया है, तैंतीस हज़ार रुपये आप चेक कर सकते हो यहाँ पर स्टूडेंट के प्रॉफिट। तो कहता हूँ दोस्तों कि टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक मैंने उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आप ग्रुप वगैरह ज्वाइन करना चाहते हो तो मैंने अपनी एप्लीकेशन का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर अगर आप परचेस करते हो तो आप मुझे WhatsApp पे Screenshot भेज देना, मैं आपको कहीं ना कहीं कोर्स के साथ मैं आपको यहाँ पर एज ए एक्सेस दे दूंगा मेरे स्टूडेंट ग्रुप का एक महीने के लिए। तो अगर आप चाहते हो दोस्तों तो कहीं ना कहीं ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यही कहूँगा टेलीग्राम ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पर जो मुझे लगता है प्रॉपर मैं वहाँ पर देता हूँ। दोस्तों अगर आप क्रिप्टो में पैसा बनाना चाहते हो, इस मार्केट में पैसा बनाना चाहते हो, तो आप डेल्टा का अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आप ये भी करोगे तो मैं आपको एक लर्निंग ग्रुप का प्रॉपर जो है एक्सेस दे दूंगा। मेरे को जब यहाँ पर लगता है मैं यहाँ पर ट्रेड कर लेता हूँ, जब मुझे यहाँ पर लगता है मैं यहाँ पर ट्रेड कर लेता हूँ। चलिए गाइस अपन यहाँ पर आते हैं अपनी मेन मुद्दे पे भाई कि मार्केट में क्या न्यूज़ है। देखो दोस्तों आज शाम को दो न्यूज़ आने वाली है, दो से तीन न्यूज़ है, मैं आपको समझा देता हूँ। फिर अपन बात करेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी के बारे में कि अपन कल किस तरीके से प्लान कर सकते हैं और कौन सा लेवल जो है अपना एक अच्छा खासा लेवल बन सकता है। दोस्तों आज शाम को यहाँ पर यूएस का इन्फ्लेशन डेटा आने वाला है, छः बजे यहाँ पर वो डेटा आने वाला है। साथ में दोस्तों यहाँ पर इंडिया का भी इन्फ्लेशन डेटा आने वाला है। अगर अपन यहीं पर बात करते हैं, तीन चार न्यूज़ है जिसके बारे में यहाँ पर बताने वाला हूँ। अगर अपन 12 मार्च देखें आज के दिन, तो शाम को यहाँ पर 6 बजे यूएस का इन्फ्लेशन डेटा आएगा। अगर दोस्तों यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड है वो 3.1% है, अगर इससे कम आता है इन्फ्लेशन डेटा यानी 2.9 आता है तो अपने लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ होगी और अपने को जो है कल मार्केट ऊपर भी जाता हुआ देखने को मिल सकता है। अब देखते हैं क्या न्यूज़ आती है, क्या डेटा यहाँ पर अपने को आता हुआ देखने को मिलता है। वहीं पर अगर अपन बात करते हैं इंडिया का इन्फ्लेशन डेटा भी आने वाला है शाम को। दोस्तों न्यूज़ पर नज़र रखिएगा, ये बहुत ही कल आपके यहाँ पर काम आने वाली है। इस महीने दोस्तों यहाँ पर सीपीआई डेटा यानी इन्फ्लेशन डेटा आएगा। फिर यहाँ पर आप मान के चलो कि 12 तारीख आज हो चुका है। फिर यहाँ पर दोस्तों फेड का मीटिंग भी होने वाला है, ये होने वाला है 19 से 20 मार्च के बीच में। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको पता होगा कि भाई एसबीआई का भी काफ़ी लफड़ा चल रहा है, आपने देखा होगा कि इलेक्ट्रल इलेक्ट्रल बॉन्ड के ऊपर यहाँ पर एसबीआई का जो चल रहा है अभी, वो शाम को यहाँ पर डेटा पब्लिश करेंगे और हो सके तो वो इलेक्शन कमीशन को डेटा देने वाले हैं एसबीआई में। तो यहाँ पर बेचारा एसबीआई बीच में अच्छा खासा पिस रहा है। तो न्यूज़ बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि मार्केट में अपने को बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी अपने को देखने को मिल रही है। अब इस वॉलेटिलिटी को किस तरीके से अपने को प्लान करना है, किस तरीके से अपने को स्कैल्पिंग करना है, हम इस वीडियो में जो है डिस्कस करेंगे। बट अगर अपन यहाँ पर देखते दोस्तों थोड़ा डाउ जोन फ्यूचर को, बट उससे पहले कहता हूँ यार कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरी वीडियो काफ़ी दिनों से नहीं आ रही दोस्तों, बट कहीं ना कहीं मैं थोड़ा ठीक हो गया हूँ। इन्फेक्शन था यार, जिससे कहीं ना कहीं मेरा सीआरपी बढ़ा हुआ था, तो मैं भी थोड़ा सा अच्छा महसूस कर रहा हूँ। मैंने सोचा कि आपके लिए चलो एक वीडियो लेके आते हैं प्रेडिक्शन के ऊपर, जहां पर अपन जो है लेवल बताते हैं। तो कहना चाहता हूं यार आपके भाई को सपोर्ट करिए। मेरा टारगेट यहां पर 1 लाख सब्सक्राइबर का है, बट मुझे पूरा विश्वास है कि अगर अपन धीरे धीरे बढ़ेंगे तो वहाँ तक भी आप लेके जाओगे। तो कहता हूँ यार वीडियो को लाइक कर देना, साथ में सब्सक्राइब भी कर देना। दोस्तों अगर हम यहाँ पर डाउ जोन फ्यूचर को देखें।
थोड़ा सा नेगेटिव है, बट अगर अपन यहाँ पर पूरे इंडेक्स को देखते हैं, पूरे मार्केट को देखते हैं, अगर अपन आज के मार्केट को देखें तो अपना मार्केट तो बहुत ज़्यादा बकवास था। सुबह सुबह अच्छे खासे पॉइंट दिए, उसके बाद यहाँ पर अपने को बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी अपने को देखने को मिली। अगर अपन चाइना का मार्केट देखें तो पॉजिटिव है, हांगकांग का देखें तो पॉजिटिव है, इंडोनेशिया पॉजिटिव है, जापान थोड़ा सा नेगेटिव है और मलेशिया भी यहाँ पर पॉजिटिव है, न्यूजीलैंड देखें तो नेगेटिव चल रहा है, पाकिस्तान का तो छोड़ दो, उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर। तो अगर देखा जाए तो पूरा जो मार्केट है थोड़ा पॉजिटिव है और अगर अपन यहीं पर देखते हैं डाउ फ्यूचर थोड़ा सा नेगेटिव अपने को जो है यहाँ पर डाउ फ्यूचर देखने को मिल रहा है। अब देखते हैं क्या होता है, बट अपन यहाँ पर बात करते हैं मुद्दे की बात कि यार कल कौन सा लेवल है जहाँ पर जो है आप स्कैल्पिंग बना सकते हो। चलिए दोस्तों हम यहीं पर शुरुआत करते हैं बैंक निफ्टी की। देखिए अगर हम आज बैंक निफ्टी को देखते हैं तो बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं इस सपोर्ट के आसपास ओपन होता है। यहीं से अपने को बैंक निफ्टी क्या करता है कि एक डे लो का ब्रेकडाउन करता है, स्टॉप लॉस हंटिंग करता है वन मिनट के टाइम फ्रेम पे। मैं आपको दिखाता हूँ क्योंकि मैं one minute time frame stop loss hunting में ज़्यादा यूज़ करता हूँ। अगर आप देखोगे तो मार्केट क्या करता है कि मार्केट कहीं ना कहीं इस लो को ब्रेक करता है, जो फाइव मिनट कैंडल होता है उस लो को ब्रेक करता है, वहीं से बैंक निफ्टी एकदम से ऊपर जाता है। फिर दोस्तों आपने देखा होगा अगर बैंक निफ्टी एकदम से ऊपर गया और काफ़ी लोग सोच रहे थे कि मार्केट इतना ऊपर जा रहा है मतलब आज तो मार्केट में तबाही होने वाली है, बट मार्केट में ऐसा नहीं हुआ, मार्केट वहीं से नीचे आ गया। अब नीचे आने का रीज़न क्या था मैं आपको दिखा देता हूँ। हम आ जाते हैं, देखो मार्केट ने यहाँ पर क्या किया कि इस पॉइंट पे तो स्टॉप लॉस हंटिंग किया मार्केट, बट जैसे ही मार्केट इस ट्रेन लाइन के जोन में गया और इसका ब्रेकआउट दिया, यहाँ पर बैंक निफ्टी ने क्या किया कि बायर को इनवाइट किया। इनवाइट करने के बाद तुरंत दोस्तों वहीं पर एक दो तीन चार मतलब 20 मिनट के अंदर यहां पर इसने 990 पॉइंट का फॉल कर दिया। तो काफ़ी लोगों ने जब यहां पर स्कैल्प किया होगा तो प्रॉफिट बनाया होगा, बट काफ़ी लोगों ने फोमो के चक्कर में डर की वजह से कि यार मैं रह गया हूं, इतना बड़ा मोमेंटम मेरे हाथ से छूट गया है, चलो एक और ब्रेकआउट हो रहा है मैं यहाँ पर ट्रेड कर लेता हूँ, तो वो लोग यहाँ पर जो है ट्रेप हो गए और ट्रेप होने के बाद उनको प्राइस मिला ही नहीं। वहाँ पर उनका जो ऑप्शन के प्राइस काफ़ी ज़्यादा डिके भी हुए होंगे। और देखा जाए यहाँ पर अपने को इतना बड़ा जो है फॉल होता हुआ देखने को मिला। फिर मार्केट में क्या हुआ कि यहीं पर क्या हो गया कि पूरा साइडवेज हो गया। दोस्तों मैंने जो मार्केट में देखा है कि अगर मार्केट में नीचे के स्टॉप लॉस हंटिंग होती है और ऊपर स्टॉप लॉस हंटिंग होती है, उसके बाद जो है मार्केट क्या करता है कि वो प्रॉपर जिग हो जाता है। अब बात करते हैं कि आखिर में कल किस तरीके से प्लान कर सकते हैं, मेरा क्या व्यू है। दोस्तों अगर अपन बैंक निफ्टी को देखें तो जोन के अंदर है, मैं यही बोलूंगा इस जोन के अंदर अगर आप ट्रेड करते हो तो ओनली स्कैल्पिंग का सोचना है आपको, ठीक है।
अब ये जोन कौन सा है, 47,170 का जोन है, राइट। नीचे एक सपोर्ट एरिया ये वाला, ठीक है, आप इसको अपना सपोर्ट एरिया मानिए। और ऊपर कौन सा लेवल है, यहाँ पर 47,500 का एरिया है। अब इस जोन के अंदर उसको काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल हो रहा है मार्केट। अगर इस जोन के अंदर रहता है तो आपको यहाँ पर स्कैल्पिंग का प्राइस देखना है और यहीं पर आपको स्कैल्पिंग करना है, बड़े टारगेट आपको यहाँ पर डिसाइड नहीं करने हैं। अगर क्या होता है कल मार्केट मान के चलो कि यार ये सीपीआई डेटा और इन्फ्लेशन डेटा और एसबीआई की न्यूज़ कुछ अच्छी आती है, मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर जाके इसका ब्रेकआउट करता है, यानी 47,500 का ब्रेकआउट करता है, सस्टेन करता है प्राइस। दोस्तों अपने को कहीं ना कहीं यहाँ पर 47,800 के लेवल अपने को बैंक निफ्टी में देखने को मिल सकते हैं। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि कुछ लेवल आपके लिए मैं यहाँ पर मार्क कर देता हूँ। अगर मान के चलो कि इस लेवल के ऊपर जो है बैंक निफ्टी आता है, समझना यहाँ पर मैं आपके लिए यहाँ पर दिखा रहा हूँ, समझेगा। अगर 47,519 के ऊपर प्राइस सस्टेन करता है तो फिर दोस्तों अपने को ये जोन आपके सामने दिख रहा होगा, यहाँ पर अपने का बैंक निफ्टी का टारगेट रहेगा 47,771। अगर ये ब्रेकआउट करता है तो फिर दोस्तों अपने को यहाँ पर आराम से ये वाला प्राइस अपने को जो है देखने को मिल सकता है। 47,812 के लेवल अपने को जो है बैंक निफ्टी में अपने को अपसाइड में देखने को मिल सकते हैं। बट दोस्तों जैसे अगर मार्केट 47,812 का नंबर ब्रेकआउट करता है, सस्टेन करता है प्राइस, फिर अपने को दोस्तों आराम से यहाँ पर कहीं ना कहीं जो बैंक निफ्टी यहाँ तक भी जाता हुआ देखने को मिल सकता है। मतलब अपने को यहाँ पर 48,000 के लेवल भी बैंक निफ्टी में अपसाइड में अपने को देखने को मिल सकते हैं। या फिर दोस्तों क्या करता है कि अगर मार्केट 15 मिनट का जो कैंडल होता है, अगर वो इसकी जोन के नीचे क्या करता है, क्लोज होता है, प्राइस यहाँ पर सस्टेन होता है, फिर दोस्तों कहीं ना कहीं अपने को यहाँ पर डाउन साइड के लेवल देखने को मिल सकते हैं। अब ये लेवल कौन सा है, 47,170 के नीचे अगर प्राइस आता है, दोस्तों मेरा ऐसा मानना है अगर इसके नीचे प्राइस आएगा तो अपने को यहाँ पर 47,000 का लेवल भी देखने को मिलेगा और अपने को यहाँ पर 46,872 का जो लो बनाया आज इसका, ये भी अपने को यहाँ पर देखने को मिलेगा। मैं थोड़ा सा यहाँ पर क्या करता हूँ, थोड़ी अच्छी तरीके से मैं यहाँ पर आपको लगा देता हूँ। मतलब अगर 47,170 का लेवल ब्रेक होता है तो अपना फर्स्ट टारगेट रहेगा 47,000, और फिर अगर ये ब्रेक होता है तो अपने को यहाँ पर 46,872 का लो अपने को यहाँ पर मिलेगा। और अगर इस लो का प्रॉपर ब्रेकडाउन होता है दोस्तों तो फिर अपने को कहीं ना कहीं जो बैंक निफ्टी है अपने को यहाँ पर 46,600 एंड 46,500 के लेवल अपने को जो है बैंक निफ्टी में डाउन साइड की तरफ देखने को मिल सकते हैं। ये मेरा मानना है। तो लेवल को प्रॉपर याद रखिएगा। अगर न्यूज़ अच्छी आती है तो मार्केट अपने को ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा, अगर न्यूज़ अच्छी नहीं आती है तो फिर अपने को जो है बैंक निफ्टी नीचे आता हुआ देखने को मिलेगा। दोस्तों थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो रहा होगा, बट आई होप दोस्तों जो मैं आपको बता रहा हूँ आपको समझ में आया आ रहा होगा। तो यही कहूँगा यार, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट जरूर करना, ताकि मुझे पता चले कि यार आपको वीडियो कैसा लगा है।
बात करते हैं निफ्टी के बारे में। तो आज निफ्टी ने क्या किया दोस्तों, वही एक तरीके से देखा जाए तो इसका ब्रेकआउट दिया, इस लेवल का ब्रेकआउट दिया, यहाँ पर आप देख रहे होंगे। उसके बाद यहाँ पर अपने को एक ट्रेप बनता हुआ देखने को मिला, मतलब ये ब्रेकआउट करके यहाँ पर अपने को आता हुआ देखने को मिला। दोस्तों अगर आप निफ्टी में बाई साइड का प्लान कर रहे हो एज ए ऊपर जाने के लिए यहाँ तक, तो मैं यही बोलूँगा अगर 22,450 का लेवल ब्रेकआउट करता है, फिर दोस्तों यहाँ पर निफ्टी में एक स्पेस है जो कहीं ना कहीं यहाँ तक आती है, इस लेवल तक निफ्टी में ये स्पेस आती है। अब ये लेवल कौन सा है, 22,525 का लेवल है। मतलब अगर मार्केट 450 का लेवल ब्रेकआउट करता है तो फिर अपने को 22,525 के लेवल देखने को मिलेंगे। अगर 22,525 को ब्रेक करता है तो फिर अपने को 22,600 के लेवल भी देखने को मिलेंगे। बट अगर कल मार्केट क्या करता है, इसी जोन के अंदर रहता है, तो मैं यही बोलूँगा कि यार आप इस जोन के अंदर ओनली स्कैल्पिंग का करना और यहाँ पर स्कैल्पिंग करोगे तो बेस्ट रहेगा, क्योंकि मार्केट इस जोन के अंदर काफ़ी वोलेटाइल हो रहा है। देखो 22,300 का लेवल ये डाउन साइड में बनेगा आपका और ऊपर आपका 22,450 का लेवल बनेगा। अगर इस जोन के अंदर यहाँ पर क्या होता है कि अपना निफ्टी रहता है तो अपने को यहाँ पर इस जोन के अंदर ओनली स्कैल्प का ही ध्यान देना है, अपने को यहाँ पर बड़ी क्वांटिटी प्लेस नहीं करनी है, क्योंकि प्राइस यहाँ पर क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा वोलेटाइल हो रहा है। बट अगर 22,300 का लेवल डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट होता है तो फिर दोस्तों अपने को यहाँ पर 22,250 और 250 के नीचे प्राइस आता है तो 22,220 के लेवल अपने को यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। अपने को ये लेवल यहाँ पर डाउन साइड की तरफ अपने को यहाँ पर जो है देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि अगर कैंडल इसके नीचे आएगा तो फिर अपने को 22,250 एंड अगर 22,300 के नीचे प्राइस आता है, जैसे कि ये यहाँ पर नीचे आता है तो अपना यहाँ पर टारगेट रहेगा 22,250 एंड उसके बाद 22,220 अपने का यहाँ पर जो है टारगेट होने वाला है डाउन साइड में। या फिर अगर 220 का लेवल प्रॉपर ये ब्रेकडाउन करता है तो फिर अपने को यहाँ पर शार्प फॉल होता हुआ भी देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ये प्रॉपर एक सपोर्ट एरिया है, यहाँ से अपने को काफ़ी अच्छी बाइंग अपने को यहाँ पर देखने को मिली थी। अगर 22,220 के नीचे मार्केट सस्टेन करता है, मेरा ऐसा मानना है कि फिर मार्केट अपने को यहाँ पर अच्छा खासा डाउनफॉल भी होता हुआ देखने को मिलेगा। या फिर अगर मार्केट क्या करता है कि 22,300 और 22,450 के बीच में रहता है तो अपने को यहाँ पर वही मार्केट वोलेटाइल होता हुआ देखने को मिलेगा। आई होप दोस्तों जो मैंने आपको न्यूज़ बताई है मार्केट में आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी तो यार प्लीज़ कमेंट करना कि भाई क्या आपको समझ में आया है, और ध्यान देना कि काम क्या करना आपकी कहीं ना कहीं आपको निफ्टी में ट्रेन लाइन भी लगा लेना, ठीक है, ये आपके काम आ जाएगा काफ़ी हद तक, क्योंकि इस जोन का ये रिजेक्शन लिया है, थोड़ा मेरे को अब ध्यान आएगा इस, तो मैं आपसे यहाँ पर माफ़ी चाहता हूँ। अगर इस जोन के अंदर रहता तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है, अगर मार्केट यहाँ पर इस तरीके से जो है चलता है तो। आई दो आई होप दोस्तों कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो यार कमेंट जरूर कर देना, साथ में वीडियो को लाइक, एंड अगर आपने आपके भाई को सपोर्ट नहीं किया है सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल को, ताकि मुझे अच्छा लगे यार आप लोग मेरे को सपोर्ट करते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे। जय हिंद, जय भारत, आप सभी को यार जय श्री राम।